दिशा नर्देश में बोला था कि उदर तलाव एजसाद गाव में और मंदरी भी है और उदर बिख्षार आप करें बिख्षार आपन का यही मकस्व है कि हमारा बातावर्न है इसे शुद होता है और यह जो पेड है यह हमारे लिए बहुत फैदेवन्द है इससे हमारे को लकडी मिलती है आक्सिजन देते हैं और बातवर्न में जो गंदी हवाएं हैं उनको जज़ब करते हैं और जो प्लदार पेड़ है ये प्ल देते हैं और गर्मियों के दिन हो हमारे से शाया प्रदान physical और जहां अगर कोई जमीन बह रही है तो इस जमीन को वो यह रोकते भी है बहने से रोकते भी है अर्फात में आने को और सबसे बड़ी है काम नहीं चुरू कि यह प्लांटेशन ड्राइब को जो इस सबक्ति यह नीडा भावर है ना जैसे मारा ग्लोबल वार्मी बढ़ रही ही तो मैं कहता हूं सबसे ज्यादा जिनूट इस चीज की अपने जितने भी हम प्लांट लगा से हमें ज्यादा से ज्यादा लगाने करें और प्लांट लगा के छोड़ देना उससे हमारा जो नीशन है वो यह मारा फुल्फिल नहीं होता है उसको आमने आगे प्रोटेक्ट का मझावाई श्र्वंण नहीं होता है उसक नहीं होता है पूपी चीरे ला है उसी अगिल होने है उसके बारे में यह है कि आज हमारी एक टीम श्री श्Вास चंद्रा सेनानी शंत्हली सिवी बहाणी की तरफ से गाउंच सिजाद में ब्रिकषार रोपन कीये जा रहा है बिरिक्षार उपन का मक्सद जही है कि हमारे को शुद हवा मिले आक्सीजन प्लांटेशन इसलिए की जाता कि शुद आक्सीजन और जो गंदी हवा हैं उनको ये ज़जब करते हैं और आक्सीजन हमारे को देते हैं पेड से हमारे को फल मिलते हैं और पक्षियों को उनसे शाया मिलती है उनको गर्म बनाने के लिए आश्रा मिलता है और गर्मियों की दिनोंप जो चिड़ चिड़ाती गर्मी है उससे हमारे को शाया मिलता है यही हमारा मक्सद है और इससे जो बातावर्न है वो शुद होगा और इससे जही सीख जही है कि पोदे लगाओ और बातावर्ण को शुद बनाओ हमारी तरफ से इससे पहले स्कूल निचला में प्लांटेशन किया जिसमें हमने 500 पोदे लगाए और आज भी हमने 200 पोदे लाए हैं जो कि फालदार शायदार पेड़ हैं बगएरा बगएरा तो आपका क्या मैसे रहेगा मैसे जही है कि हर आदमी के लिए जही है कि हर आदमी पेड़ पोदे लगाए और बातावर्ण को शुद बनाए